अगर आप पडिवार के साथ घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आपके लिए एक नई व्यवस्ता शुरू की गई है वारनसी घूमने जाने के लिए पटना से जल्दी दो डवल डेकर कुरूज की सुविधा उपलब्द होगी परेटक गंगा नदी के रास्ते यात्रा का लुथ उठा सकेंगे गंगा के रास्ते पटना से वारनसी जाने की तैयारी चल रही है इसके लिए रोरो वेसल नामक जहाज तैयार किया जा रहा है पटना के गाई हाट से इसे चलाया जाएगा भारती ये अंतर देशिये जल मार्ग, प्राधिकरन और परेटन विवाग के बीच इस योजना को लेकर बात चल रही है पटना की ही फ्लोटेफ क्रूज कमपनी अगले महिने सरकार को प्रस्ताब देगी सब कुछ सही रहा तो जुलाई से लोग इसका आनन्द उठा सकेंगे पटन विवाग के सूत्रों की माने तो इस रोरो वेसल जहाज से एक साथ करीब तीन सो लोग यात्रा कर सकते हैं कि 50 लोगों को एक साथ रेस्टोरेंट में बैठने की सूविधा होगी इस जहाज से आप गंगा नदी की सैर तो करेंगे साथ ही यात्रा के दौरान सांस्कृतिक कारेक्रमों का भी आनन्द ले सकेंगे इसके अलावा इस वेसल जहाज पर खाने पीने की सूविधा भी उपलग्ध होगी जहाज के अंदर दो रेस्टोरेंट होंगे बताये जा रहा है कि 50 से अधिक लोग वेसल जहाज के रेस्टोरेंट में बैठकर एक साथ खाना खा सकेंगे प्राधिकरन के सूत्रों की माने तो रोरो वेसल जहाज दो तरह का होता है एक मालवाहक और दूसरा पैसेंजर पटना से कासी तक जो जहाज चलाने की योजना बन रही है वो पैसेंजर जहाज चलाने की है गाई घाट से किया जाएगा रोरो वेसल दिखा घाट पर भी रुकेगा, यहां जहाज पर सवार होने के लिए जेटी लगेगी, यहां से दानापूर, मनेर, डोरी गंज, रीवील गंज, सुन्दरपूर बराज, रुदरपूर, बलिया, बकसर, चौसा, जमनिया, गहमार, गाजीपूर, रजिवारी होते वारानसी जाएगा, इस रास्ते में पढ़ने वाले एतिहासिक इस खलों की सैर कराते हुए, यह चार दुनों में वारानसी पहुँचेगा, पटन से वारानसी का किराया कितना होगा, यह तो अभी तक नहीं है, हाला कि विवाक के आदिकारी के मुताबिक, टूर पैकेज सस एक सब्ता में एक दिन यूपी के लिए चलाया जाएगा, परेटकों की डिमांड पर दो दिन किया जा सकता है, गंगा नदी के रास्ते यूपी आने जाने के लिए सरकार जल्द गंगा नदी का रूट तै करेगी, 125 सीटर जहाज को चलाने की तैयारी है, लाइसेंस के प्रस्ताफ सरकार को सौपा जाएगा